वेलकम डियर स्टूडेंट्स. तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कक्षा दसवीं विषय विषय गणित सत्ताईस जुलाई 2021 की असेसमेंट वर्कशीट नंबर वन। तो हम इस वीडियो में असेसमेंट वर्कशीट नंबर वन को यहाँ पर पूरा सोल्व करने वाले हैं, आपको विधिवत समझाने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और ध्यान लगाकर समझिएगा, समझने का ज़्यादा प्रयास करिएगा क्योंकि आपको सोल्यूशन तो मिल जाता है, है ना, समझने का, समझने पे आपको ध्यान देना है। तो इस वीडियो के नीचे जो आपको लाइक का बटन दिख रहा है आप उसे अभी से प्रेस कर दीजिए। चलिए अब हम वीडियो में किस तरीके शुरू करते हैं और डिस्क्रिप्शन में आपको इसके अदर सब्जेक्ट के वर्कशीट के सोल्यूशन के लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उन्हें जाकर देख लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, देखिए एम सी क्यू बेस्ड ये वर्कशीट है। तो यहाँ पर देखिए आपको करना ये है कि जो भी यहाँ पर आपको विकल्प दिए गए हैं, जो भी है ना क्वेश्चन दिए गए हैं, इनके जो सही विकल्प है आपको उनके सामने जो आपके गोले बने हैं उस, जैसे कि मान के चलिए इसका सही आंसर ये है, ठीक है, तो इसके सामने जो आपको गोला बना है उसको आपको ऐसे फिल कर देना है, है ना, किस टाइप से, देखिए इस टाइप से आपको फिल कर देना है, इस प्रकार से यहाँ पर आपको सोल्व करना है, ठीक है। तो आइए हम इनके क्वेश्चन को देख लेते हैं। उससे पहले थोड़ा सा यहाँ पर मैं एड लगा देता हूँ।
क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स? तो पाँच सेकंड में डाउटनट के साथ करो उन्हें आउट। बस अपने सवाल की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत video solution पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी का हो, CBSE, UP, Bihar, मध्य प्रदेश या अन्य स्टेट बोर्ड का हो, यहाँ तक कि कक्षा छः से बारहवीं IIT-JEE, NEET का सवाल हो, सभी सवालों के video solution बस पाँच सेकंड्स में मिलेंगे आपको Doubtnut App पर। इसके साथ ही डाउटनट पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes, वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ा जा रहा है। तो आज ही इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और Doubtnut App इंस्टॉल कीजिए।
तो बच्चों देखिए यहाँ पर हमारा पहला एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है, बिंदु ऋण दो कोमा छः किस चतुर्थांश में स्थित है, है ना। तो देखिए बच्चों चतुर्थांश क्या होता है, है ना, सबसे पहले मैं आपको चतुर्थांश के बारे में समझा देता हूँ। तो देखिए चतुर्थांश देखिए कुछ इस प्रकार का होता है, है ना। देखिए बच्चों चतुर्थांश में क्या होती है, देखिए चार रेखा होती है, है ना, है ना। देखिए हम इसको कहते हैं, देखिए इसको हम कहते हैं एक्स निर्देशांक और इसको कहते हैं हम वाई निर्देशांक, इसको एक्स डैश और इसको वाई डैश। इसको हम कहते हैं प्रथम चतुर्थांश, इसमें धन और धन वाली संख्या आती है, इसमें ऋण और धन वाली संख्या आती है, इसमें ऋण और ऋण वाली संख्या आती है, इसमें धन और ऋण वाली संख्या आती है। यह आपका चतुर्थांश होता है। तो देखिए हमें क्या कह रहे हैं, ऋण दो कोमा छः, तो देखिए ऋण दो कोमा छः, पहले ऋण वाली संख्या फिर धन वाली संख्या। तो देखिए पहले ऋण वाली संख्या और फिर धन वाली संख्या का में आएगी, द्वितीय चतुर्थांश में आएगी। तो इसका सही आंसर क्या आएगा? इसका सही आंसर होगा आपका नंबर बी सेकंड। आप इसके सामने वाले गोले को फिल कर लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर सोल्व करके देखा जाता है, तो आपको समझना वेरी इंपॉर्टेंट है, समझने पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है। देखिए नंबर सेकंड में हमें दिया है एक सौ पंचानवे और सत्तासी का एच सी एफ कितना है, तीन है। तो हमें इन दोनों का फिर एलसीएम बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, तो सबसे पहले हम इनका है ना निकालते हैं, है ना। एलसीएम कैसे निकालेंगे, देखिए बच्चों, संख्या कौन कौन सी दी है हमें, संख्या हमें दी है एक सौ पंचानवे और सत्तासी। तो देखिए सबसे पहले हम एक सौ संतानवे का गुणनखंड निकालते हैं अभाज्य गुणनखंड विधि से, एक सौ पंचानवे, ठीक है। तो देखिए बच्चों एक सौ पंचानवे में सबसे छोटी संख्या से भाग देना शुरू करते हैं, और यदि संख्या में भाग नहीं जाता है तो फिर हम बड़ी संख्याओं से भाग देना शुरू कर देते हैं। तो देखिए इसमें आखिरी की संख्या पाँच है, मतलब कि इसमें दो का भाग नहीं जाएगा, तो हम इसमें सब फिर तीन का भाग देकर देखते हैं। तो देखिए बच्चों तीन का भाग दे देते हैं हम। सबसे पहले हम उन्नीस में तीन का भाग देते हैं, तो उन्नीस में तीन का भाग नहीं जाएगा, तो सब हम है ना, तो हम तीन का भाग छः बार देकर देखते हैं, तो देखिए कितने कितना आ जाएगा, तीन छिंग अठारह, अठारह यहाँ पर हो गया, तो उन्नीस में से अठारह गया, जो बचा है एक भी पाँच के साथ जुड़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा पंद्रह, तीन पाँच से कितना होता है, पंद्रह होता है। अब देखिए बच्चों यहाँ पर तीन से यदि हम भाग देकर देखें तो पैंसठ में भाग नहीं जाएगा, तो हम इसके बाद देखिए पाँच से भाग देकर देखते हैं, तो देखिए पाँच एक कम पाँच हो जाएगा, बचा एक पाँच के साथ जुड़ जाएगा, तो देखिए पाँच तिया पंद्रह। अब देखिए तेरह में सिर्फ तेरह का भाग जाता है, तो देखिए तेरह में तेरह का भाग जाएगा एक बार। इस प्रकार से यहाँ पर इसके अभाज्य गुणनखंड के निकले हैं हमारे पास, है ना, एक सौ पंचानवे के अभाज्य गुणनखंड के निकले हमारे पास तीन गुणित पाँच गुणित तेरह। इसी प्रकार देखिए हम सत्यासी का अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं, तो देखिए सत्यासी में आखिरी अंक क्या है, सात है, है ना, इकाई का अंक सात है, तो इसमें दो का भाग नहीं जाएगा, तो हम इसमें तीन का भाग देकर देखते हैं, तो देखिए तीन दूनी छः, आठ में से छः गया बच्चा दो, दो जुड़ेगा सात के साथ, तो देखिए कितना आएगा सत्ताईस, तीन तीन नौ में कितना होता है सत्ताईस होता है। अब देखिए उनतीस यहाँ पर आया है, है ना, उन कित-, कितना आया है यहाँ पर उनतीस आया है, तो यहाँ पर देखिए उनतीस में तीन का भाग नहीं जाएगा, ठीक है, चार का भाग भी नहीं जाएगा, पाँच का भाग भी नहीं जाएगा, सात का भाग भी नहीं जाएगा, नौ का भी नहीं जाएगा, ना तो ग्यारह का जाएगा, ना ही तेरह का जाएगा, ना ही पंद्रह का जाएगा, ना ही सत्रह का जाएगा, उनतीस में सिर्फ उनतीस का भाग जाएगा, वो भी कितने बार, एक बार। तो देखिए हमारे पास तीन के अभाज्य गुणनखंड के निकले हैं तीन गुणित उनतीस। तो देखिए अब जो अभाज्य गुणनखंड निकले हैं इनकी सहायता से हम एलसीएम निकालेंगे। तो देखिए हम यहाँ पर लिखते हैं क्या, एलसीएम।
एलसीएम किस प्रकार निकाला जाता है? देखिए जो भी संख्या है हम प्रत्येक में से संख्याएं लेंगे, प्रत्येक संख्या लेंगे, उसकी सबसे बड़ी घात लिखेंगे, है ना। तो देखिए यहाँ पर देखिए तीन और तीन है, तो देखिए तीन की सबसे बड़ी घात क्या है यहाँ पर? एक है, तो तीन की घात एक गुणित। यहाँ पर देखिए फिर अगली संख्या है पाँच, तो पाँच की सबसे बड़ी घात क्या है? एक गुणित। तेरह की भी सबसे बड़ी घात क्या है? एक गुणित। उनतीस की भी सबसे बड़ी घात क्या है? एक। तो यहाँ पर तीन गुणित पाँच गुणित तेरह गुणित उनतीस हो गया है। तो हम इनका यहाँ पर गुणा करेंगे तो देखिए तीन गुणित पाँच यानी पंद्रह गुणित तेरह में उनतीस का हम गुणा करेंगे तो देखिए उनतीस तेरह, नौ तीन सत्ताईस के साथ हासिल का दो, तीन दूनी छः और दो आठ गुणित, ठीक है, गुणित नौ दो, धन कितना आएगा? सा नौ और सात कितना आएगा? नौ और सात हो जाएगा यहाँ पर सोलह का छः हासिल का एक, नौ दस एक ग्यारह, ठीक है, कितना आएगा यहाँ पर? एक सौ। तो मैं इसका आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। जब आप इनका गुणा करेंगे तो इसका आंसर कितना निकल कर आएगा? एलसीएम निकल कर आएगा छप्पन सौ पचपन, डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए नंबर तीन आपको दिया है, है ना, निम्न आकृति के लिए कौन सा कथन सत्य है जहाँ ओ क्या है? वृत्त का केंद्र है। यहाँ पर देखिए हमें चार ऑप्शन दिए हैं, कोण क्यू, है ना, चार ऑप्शन दिए हैं। तो देखिए चार ऑप्शन में देखिए जो कोण क्यू पी आर है कॉमन है, है ना, तो मतलब कि यहाँ पर हमें कोण क्यू पी आर का मान निकालना है। तो देखिए छात्रों यहाँ पर देखिए ओ क्या है? वृत्त का केंद्र है, ठीक है, और यहाँ पर देखिए दो कोण बने हुए हैं। पहला कोण कहाँ पर बना हुआ है? कोण पी क्यू आर में बना है, और दूसरा कोण कहाँ पर बना है? कोण क्यू ओ आर में बना है। मतलब कि, मतलब कि समझिएगा, जो आपका कोण पी ओ आर है, जो आपका कोण पी ओ है ना, सॉरी, जो आपका कोण पी ओ है ना, कोण पी क्यू आर है, है ना, कोण पी क्यू आर है, वह आपके कोण क्यू ओ आर का आधा है, ठीक है। मतलब कि हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे यहाँ पर लिख सकते हैं, हम यहाँ पर इसे लिख सकते हैं क्या, कोण क्यू पी आर बराबर से वन हाफ कोण क्यू ओ आर। तो इसका नंबर सी का ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, आप इसे फिल कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पर सोल्व करा जाता है। अब देखिए छात्रों नंबर चार हमें क्या दिया है, बहुपद चार एक्स धन तीन का शून्यक है। तो देखिए हम शून्य कैसे निकालेंगे, तो देखिए बहुपद हमें क्या दिया है, चार एक्स धन तीन, इसके बराबर में हम ले लेंगे जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चार एक्स का चार एक्स रहेगा बराबर से। धन तीन का पक्षांतर हम बराबर की तरफ करेंगे तो देखिए इधर धन तीन जो है धन का है, इधर जाकर वह ऋण का हो जाएगा। फिर हम यहाँ पर देखिए एक्स का मान निकालेंगे तो देखिए एक्स बराबर से ऋण तीन का ऋण तीन, देखिए चार इधर गोड़े में है, इधर जाकर वह बटे में हो जाएगा, तो देखिए बटे का चार आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए एक्स का मान कितना आया, ऋण तीन बटे चार। तो देखिए इसका जो ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कितना आया, ऋण तीन बटे चार यहाँ पर आया है। अब देखिए नंबर पाँच हमें दिया है, नंबर पाँच आपको ये जो क्वेश्चन दिया है इसका करेक्ट आंसर देखिए, इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर होगा क्या, नंबर पाँच का ऑप्शन का जो ऑप्शन बी है वे करेक्ट हो जाएगा। नंबर छठवां हम देखते हैं, नंबर छठवां दिया है समीकरण पाँच एक्स धन दो बाई ऋण नौ बराबर जीरो का हल है। तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हैं, तो देखिए चार ऑप्शन में जब आप संख्या है, है ना, एक्स के स्थान पर यदि आप पहली संख्या रख कर देखेंगे, यदि और वाई के स्थान पर यदि आप पहली दूसरी संख्या रख कर देखेंगे, है ना, तो आपका मान जो है जीरो के बराबर आना चाहिए। तो आप यहाँ पर रख, रख कर देख सकते हैं। तो इसका जो नंबर बी का ऑप्शन है यहाँ पर एक और दो करेक्ट होगा, क्योंकि देखिए हम इसे हल करके करके भी देख लेते हैं। तो देखिए क्या रखेंगे हम, एक्स के स्थान पर एक रखेंगे और वाई के स्थान पर हम दो रखेंगे। तो देखिए पाँच गुणित एक्स के स्थान पर एक धन दो, वाई के स्थान पर दो ऋण नौ। ठीक है, तो देखिए पाँच एकम पाँच धन दो दूनी चार ऋण नौ। तो यहाँ पर देखिए पाँच और दो सात ऋण चार। ठीक है, सॉरी सॉरी यहाँ पर मिस्टेक हो गई है ना, सॉरी यहाँ पर देखिए पाँच एकम पाँच धन दो दूनी चार ऋण नौ, तो पाँच और चार नौ ऋण नौ बराबर जीरो। तो देखिए यहाँ पर बराबर जीरो आया है, मतलब कि आपको जो ऑप्शन नंबर बी है वह करेक्ट होगा। नंबर सातवां आपको दिया है चक्रीय चतुर्भुज के चारों शीर्ष खाली स्थान पर स्थित होते हैं। तो देखिए इसका आंसर कौन सा आएगा आपका, इसका आंसर आएगा आपका, तो सातवें का यहाँ पर देखिए क्या आएगा, यहाँ पर आंसर आएगा आपका वृत्त, यानी कि चक्रीय चतुर्भुज के चारों शीर्ष कहाँ पर स्थित होते हैं, वृत्त पर स्थित होते हैं। आठवां में दिया है निम्न में से अपरिमेय संख्या कौन सी है। यहाँ पर देखिए आपको चार ऑप्शन दिए हैं, है ना, बताना कि अपरिमेय संख्या कौन सी है, मतलब कि ऐसी कौन सी संख्या है जिसे हम पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते। तो देखिए जो नंबर सी है, जो नंबर सी है आपका, है ना, नंबर सी है, इसे हम पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते, मतलब कि अपरिमेय संख्या होगी। नंबर नाइन हमें दिया है यहाँ पर, निम्न में से कौन सा बिंदु बाय अक्ष पर स्थित है। तो देखिए कौन सा बिंदु बाय अक्ष पर स्थित होता है, देखिए जीरो कॉमा ऋण दो बाय अक्ष पर स्थित होता है। दसवां में दिया है कोण त्रिभुज बी सी डी की माध्यिका बी एम है, निम्न से असत्य कथन का चुनाव कीजिए। तो देखिए इसका नंबर सी यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको वर्कशीट को सोल्व करना था। तो उम्मीद आपको वीडियो हेल्पफुल और वीडियो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।